सभी रचनाकार मित्रों को नमस्कार। जैसा कि आप सभी इन दिनों जनसुलभ पुस्तकालय की ओर से मंजुल भगत जी पर चल रहे एकाग्र से अवगत हैं, तो साथियों आज इस एकाग्र की यह सातवीं कड़ी है और इसमें हमारे साथ वरिष्ठ रचनाकार चित्रा मुद्गल जी जुड़ी हुई हैं। यह हम सभी के लिए एक बेहद महत्वपूर्ण पल है, क्योंकि एक रचनाकार किस तरह दूसरे रचनाकार की यात्रा को समझता है, उसकी कृतियों से गुजरता है, आज हम इसे देखेंगे। और एक बेहद महत्वपूर्ण कृति उपन्यास अनारो का जिस तरह से चित्रा मुद्गल जी ने उस पर धारावाहिक का निर्माण करवाया, वह अंतरकथा भी काफी रोचक है और उसे जानना भी जरूरी है। कई महत्वपूर्ण पुरस्कारों से सम्मानित और कई निर्णायक मंडलों में रहती आई चित्रा मुद्गल जी एक साथ साहित्य और पत्रकारिता में सक्रिय हैं, रही हैं और आज भी एक के बाद एक इनकी कई कृतियां हम सबके बीच आती रही हैं, आ रही हैं। तो मित्रों, ऐसे में एक और खास समानता का जिक्र करते हुए मैं उन्हें इस मंच पर आमंत्रित करता हूं, और वह यह कि जिस तरह मंजुल भगत जी के यहाँ निम्न मध्य वर्ग के किरदार, हाशिए के चरित्र और श्रमिक संघर्ष आते हैं, वैसे ही चित्रा मुद्गल जी के यहाँ भी ऐसी कई कृतियां हैं जिनमें हाशिए के जो किरदार हैं, चरित्र हैं, उनके संघर्ष हैं, बखूबी आते हैं। तो आज उन चरित्रों पर भी बातचीत होगी। साथ ही मंजुल भगत के बहाने उस पीढ़ी की जो रचनाएं हैं उस पर बात होगी और साहित्य में स्त्री की बनती जगह किस तरह की रही, उभरती हुई जगह किस तरह की रही, किस तरह के संघर्ष करने पड़े, इन सब पर बात होगी। तो मित्रों, आप सभी की ओर से मैं चित्रा मुद्गल जी का हार्दिक स्वागत करता हूँ, नमस्कार कहता हूँ। जी नमस्कार।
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 जनसुलभ पुस्तकालय के सभी श्रोता और दर्शकों को मेरा बहुत बहुत नमस्कार। और ये मेरा पहला अनुभव है, मैं अर्पण जी के साथ जुड़ रही हूँ और जुड़ने का माध्यम बन रही है मंजुल भगत, जिनकी मैं सुधी पाठिका रही हूँ। मैं उनसे मुंबई में रहते हुए कभी मिलने का सौभाग्य तो मुझे नहीं मिला था उस समय तक। पाँच मई 1983 को जब मैं दिल्ली आई और स्थायी रूप से आई, क्योंकि मुदगल जी जो सारिका के संपादक हो गए थे, तो बच्चों के साथ फिर मैं आई और आ, दिल्ली को अपना बनाने की उस कोशिश में मेरी मुलाकात पहली बार मंजुल भगत से हुई इंद्रप्रस्थ कॉलेज में। और उस समय इंद्रप्रस्थ कॉलेज में इंदु जैन जो है वो थी, कवित्री इंदु जैन, बहुत प्यारी कविताएँ लिखने वाली, और अरुणा सीतेश थी। और इस कार्यक्रम का संयोजन जिस तरह हुआ था उसमें हमारे साथ मृणाल पांडे भी शामिल थी उसमें। और मुझे अचरज हुआ था कि इंदु जी ने मुझे मेरा स्वागत इस तरह की से किया कि चित्रा, सबसे पहले कार्यक्रम शुरू होने से पहले मैं अपनी एक संस्था है उसका दायित्व तुम्हें सौंपना चाहती हूँ, अब माँ काम नहीं कर पा रही है। तो आ, मैंने कहा दीदी इसके बारे में हम आपसे बात करेंगे, मेरे पास इतनी संस्थाओं की ज़िम्मेदारी है। तो आ, लेकिन आज तो मैं सौभाग्यशाली मानती हूँ कि मंजुल जिससे मेरी मुलाकात अनायास यहाँ, क्योंकि मैंने आपसे पूछा नहीं था कि कौन कौन आ रहा है, तो आ, आ, मंजुल जी आ, हाथ जोड़े खड़ी थी और आ, मैं मैंने उनके हाथ अपनी हथेलियों में भर लिया। मंजुल जी का व्यक्तित्व तस्वीरों में देख करके जो मेरे मानस पर बना और उनको पढ़ करके जो मेरे मानस पर अंकुरित हुआ, मैंने देखा कि वो जिस तरह से मैंने उसकी कल्पना की थी वो उसी तरह से मिले। इतनी इतना सुंदर व्यक्तित्व, इतना सुंदर व्यक्तित्व मैंने हिंदी साहित्य में आ, तब तक नहीं देखा था। ऊँचा कद और उसके साथ उनकी भाषा बड़ी ज़हीन और अंग्रेज़ी से दूर हिंदी, उर्दू यानी गंगा जमुनी भाषा। और जब उन्हें मैंने भी बताया प्रसन्नता ज़ाहिर करते हुए कि मैंने उनकी फला कहानी पढ़ी, फला कहानी पढ़ी, तो हर लेखक को खुशी होती है। मुझे बताते हुए खुशी हो रही थी और उन्होंने जो मुझे मेरे बारे में मेरी एक ही कहानी का ज़िक्र किया, बोले मैंने तुम्हें और कुछ नहीं पढ़ा है, जगदम्बा बाबू गाँव आ रहे हैं, पढ़िए केवल। और ये कहानी बहुत अलग व्यवस्था पर चोट करने वाली और कि मंत्री जी आएँगे, अच्छे दिन आएँगे। <laughs> ये उसका व्यंग था। तो आ, उनसे मिलकर बहुत अच्छा लगा। ये पहली मुलाकात का एक स्थायी भाव बना कि पहली बार ये मैंने महसूस किया कि एक लेखक अपनी सर्जना में, अपने पात्रों में जिस तरह ढलता है और उससे बाहर निकलता है, फिर अन्य पात्रों में ढलता है और बाहर निकलता है, तो वो बच्चा हो जाता है, वो जवान हो जाता है, वो किशोर हो जाता है, वो स्त्री का मन हो जाता है। वो स्त्री का मन हो जाता है और वो पुरुष मनोविज्ञान को भी समझने की कोशिश करता है अपनी स्त्री पात्रों के बहाने। तो ये आ, ये आ, उनको उनसे मिलकर मुझे लगा अर्पण जी। और उसके साथ ही आ, उस दिन के बाद कार्यक्रम खत्म होने के बाद हम लोगों ने इंदु दीदी की कैबिन में बैठ करके वहाँ के कुछ पकौड़े वकौड़े विशेष रूप से खाए और उन्होंने फीकी चाय पी। तो मेरा प्रश्न था, फीकी क्यों पी रहे हैं आप, तो बहुत मीठी बहुत मीठी लग रही। <laughs> तो बोले मुझे शुगर है चित्रा और यही मेरी सबसे बड़ी परेशानी है, जिससे मैं सावधानियाँ बरतते हुए भी कई दफे असावधानियाँ बरत जाती हूँ तो उसकी, उसका नतीजा मुझे भोगना पड़ता है। तो मुझे ये भी लगा कि पहली मुलाकात में वो अपने बारे में भी बता रही है। कम होता है ऐसा, ऐसा कम होता है। लेखक कहीं ना कहीं आम, जो आ, मतलब मैं तो अलग ढंग से सोचती हूँ, क्योंकि मैं सत्रह साल की उम्र से ट्रेड यूनियन से जुड़ी रही हूँ और मजदूरों के बीच रही हूँ, और मुझे लगा कि जो गोदान के श्रमिक हैं, श्रमिकाएँ हैं, वो अपने अपने गाँव से भाग करके मुंबई की औद्योगिक महानगरी में रोजगार तलाशने के लिए आए हैं। ये कौन है? ये प्रेमचंद के धोरी हैं, धनिया है, ये गोबर है। तो ये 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 पात्र महानगर में और इसी तरह से कलकत्ता के जूट मिलों में भी ये गए काम की तलाश में, क्योंकि ये आजादी के बाद भी प्रेमचंद ने गोदान लिखा था थर्टी फाइव के आसपास, और आप देखिए तब तब उन्होंने ये लिखा था। जिस तरह की जिस तरह की प्रतिक्रियाएँ मन में उपजती हैं उसे पढ़ते हुए कि आखिर ऐसी स्थिति में कहाँ जाएँगे जब ये जी नहीं पा रहे हैं, महाजनी सभ्यता इस तरह के सारी। लेकिन वहाँ मुझे लगा जब मैंने काम करना शुरू किया तो मैंने कहा अरे ये तो यहाँ मुलाकात हो रही है मेरी इससे। तो इसी तरह से मुझे जब मैं मंजुल भगत को पढ़ती थी उस समय स्त्री विमर्श का शोर नहीं था, लेकिन मनु भंडारी की ऊंचाई कहानी, आ, अपनी उषा दीदी की, उषा प्रियंवदा की पचपन खंबे लाल दीवारें, इसी तरह से आ, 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 कृष्णा सोबती की बादलों के घेरे, वो तो बाद में मैंने जब उनकी कहानी सिक्का बदल गया पढ़ी तो मेरे भीतर का भी सिक्का उनको लेकर बदल गया, उनकी उनकी संवेदनशीलता को लेकर के और आ, उनके लोक जीवन की स्मृतियों को लेकर के। तो लेकिन मुझे ये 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 स्थितियाँ वहाँ भी नहीं मिली। इन तीनों लेखिकाओं में नदारत थी और इनका एक मध्य वर्गीय महानगर कस्बा इनके, इनका, इनकी कहानियों का प्रस्थान बिंदु था और उसी की दुनिया को खंगाल रही थी इनकी सर्जना एक तरह से। आ, लेकिन जब मैंने मंजुली को पढ़ा आ, और जैसा मैंने कहा कि आ, वो वक्त था तीन बड़ी लेखिकाओं का, लेकिन वहाँ पर ही मैंने इसके साथ साथ धर्म में मंजुल भगत को पढ़ा, आ, एक काली लड़की का कर्तव्य, जो नटों की ज़िंदगी आ, कैसी हो गई है अब, जो आ, उन्हें राजर्षियों का, आ, आ, राजा महाराजाओं का, उनके जो हुनर था उनका, उनका, उनके भीतर आ, उनकी, उनकी प्रतिभा का जो आकलन था, और वो और ग्रामीण जनों में भी एक मनोरंजन का भाव था कि वो ऐसा खेला दिखाते थे कि आम घर की कोई लड़की बांसों के ऊपर बंधी रस्सी पर चल नहीं सकती थी, ये नट ही चल सकता था या नटनी ही चल सकती थी। ये कमाल अपने आप में और ये संतुलन साधना एक बाँस लेकर के अद्भुत था। तो मैंने पाया कि स्त्री विमर्श बिना किसी नारेबाजी के उस वक्त तो चल ही रहा था। मनुदी की तो अधिकांश कहानियाँ उस तरह की रही हैं और उषा प्रियंवदा की भी, लेकिन मंजू दी थोड़ा अलग ढंग से प्रवेश करती हैं। उसी समय मैंने डैफोडिल्स जल रहे हैं, मृदुला गर्ग का उपन्यास जो धर्मयुग में सीरियलाइज हुआ था, मैंने पढ़ा। 72 के आसपास मृदुला जी ने छपना शुरू किया। पहली कहानी उनकी जो है वो सारिका में छपी थी 71 में। रुकावट या कुछ इस तरह का नाम था, अभी पूरी तरह ध्यान नहीं, मेरी स्मृति भी थोड़ा सा डगमग होती है, हो रही है। तो ये उसमें मैं चौंक पड़ी। मैंने कहा अरे ये रांगेय राघव जी की आ, के उपन्यासों में मैंने इन जनजातियों के, इन आदिवासियों के, इन भील और नट, इन सब की जिंदगियों पर पढ़ा है और राजस्थान के इतिहास में इन नटनियों की प्रेम कहानी भी पढ़ी है और कि किस तरह राजा मोहित हो गया, ये हो गया। लेकिन ये जो नट थे, ये नटनियाँ थी, अब उनके, मैंने कहा पहले कि उनके हुनर को, इसको हुनर कहना उचित नहीं होगा, ये तो अपनी भूख को दांव पे लगा करके, अपने जीवन को दांव पर लगा करके आ, कुछ अर्जन करके अपने घर आ, का पेट पालने की जो जुगत है वो मुझे ज़्यादा लगी। आ, प्रगति करता हुआ भारत, विकास लेता हुआ भारत, आ, उन सब के बीच में अभी भी ये लोग बेघर की तरह आ, मौसम के थोड़ा बदलते ही ये निकल पड़ते थे शहरों की ओर, अपने बंदरों को लेकर, अपने सांपों की पिटारियों को लेकर के कि अब सावन आया है तो नाग पंचमी आने वाली है, तो उस शहर में जब वो दिखाएँगे तो बहुत लोग जो गाँव छोड़ चुके हैं, जिन्होंने गाँव को अपने माता पिता के समय थोड़ा सा देखा है, गर्मी की छुट्टियों में घर जा करके अपने ननिहाल या ददिहाल जा करके, वो भी वो भी देख पाएँगे, उनके बच्चे देख पाएँगे, क्योंकि उनके बच्चों ने ये सब नहीं देखा। तो मंजुल भगत की कहानियों में इन लोगों की उपस्थिति जिस तरह से आई, मुझे लगा इस पर बात होनी चाहिए, इस पर बात बहुत होनी चाहिए, गौर से होनी चाहिए। किसानों और आम मजदूरों, इन सब की बातें हम करते हैं, लेकिन ये जो इस तरह के हुनर करके जो मनोरंजन ग्रामीण समाज को देते थे, वो उससे वंचित हो चुके हैं, क्योंकि उनके बच्चे जा चुके हैं। अब बंदरिया का नाच वहाँ कोई देखता नहीं है, अब टोकनी भर अनाज भी उनको देने में परेशानी होती है, बहुत सारे संघर्ष हैं। लेकिन आ, आ, इस तरह आ, उनकी ज़िंदगी जो कठिन चुनौतियों को झेल रही है, उनकी स्थिति कैसी है, वो आ, मैंने एक काली लड़की के करतब में पढ़ी। वो लड़की अंत में भूख से बाँस के ऊपर उल्टी टंगी भूख से मर जाती है, खाना नहीं खाया होता है उसने, लेकिन लोगों की तालियों की गड़गड़ाहट और बिछे हुए अंगोछों पर सिक्कों की आवाज़ है। ये विडंबना, रोंगटे खड़े हो गए मेरे। तो आ, आ, मुझे, मैं वही बात फिर कहना चाहती हूँ कि आ, आ, हिंदी साहित्य जो है वो पढ़ता सब कुछ है, पढ़ता सब कुछ है, लेकिन वो जिन चीज़ों पर बात करना चाहता है, जिन पर, जिनके आंदोलनों, जिनकी चुनौतियों के आंदोलनों, जिनके संघर्षों को वो मुख्य धारा में लाना चाहता है, वो वहीं तक सीमित हो जाता है फिर। और लेखक को भी एक विचारधारात्मक और एक बंधन के बीच एक बंधा हुआ समाज देखने, दिखाता है और देखने की आदत डालता है कि इनकी तरफ़ देखिए, इनकी तरफ़ देखना ज़रूरी है। ये आपका ही समाज है, ये आपका ही गाँव है, ये आपके ही गाँव का कोई टोला है जो वहाँ के लोग यहाँ हैं। लेकिन बहुत से ऐसे लोग हैं जो गाँव के टोले में नहीं रहते, गाँव के सुदूर किसी कोने में रहते रहे हैं। तो मंजुल जी ने उसका अन्वेषण किया, उत्खनन किया अपनी सर्जना के माध्यम से। और एक जो विशेषता थी उनकी भाषागत, कि वो भाषा का इस्तेमाल अपने पात्रों के वातावरण के अनुसार करती थी, उनकी संस्कृति के अनुसार करती थी, उनका खान पान वातावरण। खातुल कहानी जब आप उपन्यास जब आप पढ़ेंगे, लंबी कहानी की ही एक परिणति मुझे लगी है, तो आपको ये इस चीज को आप गहरे महसूस कर सकेंगे। और इसी तरह से वहाँ किस तरह की भाषा वो बोलेंगे, उसके लिए भी उनका अपना एक अपना एक परिश्रम होता था कि पात्रों के अंदर प्रवेश कर जाने का। इसी तरह से हम देखते हैं कि जब वो गाँव की वो ग्रामीणाएँ जो कहीं आ, आ, रोजगार उनके पतियों से छिन चुका है, अब वहाँ सिर पर पेटी लेकर के घूमने वाले आ, नाई बाबा आ, की पत्नी को काम नहीं मिल रहा है, तो वो सब आ, और बारिन को नहीं मिल रहा है, कहारिन के घर चूल्हा नहीं चल पा रहा है, तो वो सब जो अपने अपने गाँवों से कस्बों से जो यहाँ आए, तो यहाँ आकर के वो दूसरों के घरों में उन्होंने काम करना शुरू किया और मजदूरी करनी शुरू की। जो विकास की ऊंची ऊंची इमारतें थी, जो विकास उनको उपलब्ध नहीं था, जिस विकास ने उन्हें घर से बेघर कर दिया, जो जो जिस व्यवस्था में वो जी पा रहे थे किसी प्रकार भी, उससे उन्हें आ, उस वो उनसे छीन लिया। तो जब वो यहाँ आए और लोगों के घरों में चौका बासन का काम पकड़ा, बंगलों में पकड़ा, तो उनकी जिंदगी कैसी थी और क्या हुई। पुरुष अभी वही था, पुरुष अभी वही था जो मैं अपने गाँव में देखती थी कि बारिन की बिटिया दोहाजू को ब्याही गई, फिर वापस आ गई, फिर किसी और को ब्याही गई दो बच्चों के पिता के साथ, फिर वापस आ गई। तो ये खाना पानी देकर किसी और को बैठाने की जुगत होने लगे। तो इन औरतों का क्या है? ये कौन सी औरतें हैं जो आत्म शिक्षित नहीं है, आत्मनिर्भरता उनका श्रम है केवल।
और वो उस श्रम से हासिल आत्मनिर्भरता उनको उनका ही पेट नहीं भरती थी, उनके परिवार का ही नहीं आ, वो उनके उनके पूरे उनका उनके पति को भी ये सुविधा देती थी। तो ये यहाँ पर भी यही देखा कि किस तरह वो अपने परिवार को लेकर के यहाँ धीरे धीरे बसी हैं किसी झोपड़पट्टी के इलाके में। आ, मैं यहाँ बहुत मिलती हूँ सत्ताईस सेक्टर में चौबीस सेक्टर में जो आ, महिलाएँ हैं इस तरह की हमारी ही सोसाइटी वगैरह में आती हैं काम करने के लिए। और उनके साथ जो मोल भाव होता है जिस तरह का होता है कि कितना इनसे काम ले लें और कितने कम पैसों में ले लें कम पारिश्रमिक ले लें कम पारिश्रमिक ले लें। तो ये ये संवेदना जो अनारों में मुझे दिखी मैंने बहुत दिनों बाद की कोई इतना अच्छा उपन्यास पढ़ा वो भी मुझे लंबी कहानी की तरह ही लगा। आ, तो उसको लेकर के मेरे मन में एक भावना थी कोशिश होगी मेरी मराठी पे मेरा अधिकार है। आ, मैंने गुजराती हायर सेकेंडरी तक पढ़ी है तीसरी भाषा के रूप में। तो मैं इसका अनुवाद संभव होगा तो करूँगी लेकिन मेरे लिए भी वो संभव नहीं हुआ क्योंकि मजदूरों के बीच में मैं भी एक मजदूर की तरह काम करने वाली थी और फ्रीलांसर फ्रीलांसिंग ही आ, मैंने की चाहे वो पत्रकारिता के क्षेत्र में हो चाहे वो एडवर्टाइजिंग के क्षेत्र में हो हाँ मेरे अनुभव का विस्तार होता गया। तो आ, इन लोगों की ज़िंदगी को मैंने जिस तरह देखा वो मुझे मंजुल दी की अनारों में दिखाई दी। और मैं अनुवाद तो नहीं कर पाई उसका मराठी में क्योंकि समय ही नहीं मिलता था। कॉलम कॉलम जाना है कॉलम के दबाव है ये सब। लेकिन मैं बताना चाहती थी कि उर्मिला पवार पढ़े कि अनारो है हिंदी कहानी में, अनारो है। पुरुषों ने तो बहुत लिखा लेकिन स्त्रियाँ जब लिखती हैं तो किस तरह से लिखती हैं? वो उनकी अपने घर की जो प्राथमिकता है, उस प्राथमिकता से वो कभी भी अपने आप को नहीं मुक्त कर पाती, चाहे उनका पति यहाँ भी गाँव में जैसा था, यहाँ भी अगर वही है तो कोई बात नहीं है। पितृसत्तात्मकता का वो रूप, लोग कहते हैं कि निम्न वर्ग की स्त्री जो है ज़्यादा मुक्त है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। दस ढेरियाँ बदल लेने से ज़िंदगी नहीं बदल जाती है, वो फिर फिर उसी ज़िंदगी से टकराती। लेकिन यहाँ जो मंजुल की नायिका है अनारो, वो वो उससे हमें ये सीख मिलती है कि निम्न वर्ग की स्त्री ने जो अपने लिए स्त्री विमर्श खोजा है साहित्य में, अनारों ने जो खोजा है, वो स्त्री विमर्श गौर करने लायक है। उसमें स्त्री की आत्मनिर्भरता भी है।
पढ़ाई नहीं हुई है, लेकिन ज़िंदगी की पोथी पढ़कर जो पढ़ाई हुई है, वो पढ़ाई तो किताबों को पढ़कर और अपने तमाम डिग्रियाँ लेकर भी पूरी ज़िंदगी गुजार देने के बाद भी नहीं पढ़ पाते हैं लोग। तो ये है अनारो और इसी तरह से आ, उन लोगों की एक दुनिया बनती है, उसके प्रपंच हैं, उसकी सूचनाएँ हैं और उस उसके भीतर सूखे आँसू हैं, वो सूखे आँसू जिन पर कभी सावन की झींसी नहीं पड़ती है, सिर्फ़ वो मन में महसूस करती है। तो अ, अनारो जो है अ, एक उदाहरण के रूप में है स्त्री विमर्श का कि जब वो अपनी बेटी गंजी के ब्याह का मौका आता है, क्योंकि वो अब दायित्व तो उसका है, पति ने दूसरी शादी कर ली, वो मुंबई भाग गया है और तो वो जब शादी करती है तो बड़ी धूमधाम से करना चाहती है, अपनी बिरादरी को खिलाना चाहती है और उसके साथ साथ वो ससुराल वालों को के प्रति भी सारे नेग नेछावर के दायित्व पूरा करते हुए कि अगर पिता होता तो कैसे करता, लोग यही कहते हैं अरे बाप होता तो कैसे करता, लेकिन यहाँ तो एक स्त्री तीन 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 पुरुषों के की शक्ति अपने भीतर समोए हुए अपने आत्म संघर्ष जो उसने अर्जित किया वो सारे दायित्वों को निभाती है और पति को जाके लेकर आती है, वापस लेकर आती है, तुम चलो, कुछ नहीं करना है, तुम जैसी ज़िंदगी बिता रहे हो वैसी बिताना, केवल बैठ जाओ, केवल कन्यादान कर दो, केवल ये दुनिया के सामने हो जाए कि तुम्हारी बेटी का ब्याह हो रहा है और वो पिता विहीन नहीं है। मैं बेटी के मन में भी इस तरह की भावना नहीं आने देना चाहती हूँ। तो ये जो ये जो आ, आ, मन के भीतर आ, अपने दायित्वों को निभाते हुए अनारो जो करती है वो तो बड़े बड़े लोग नहीं कर पाते। यहाँ तो एक स्त्री अगर अपने पति से ज़्यादा कमा रही है, बड़े पद पर है, तो वो नीची निगाह से अपने पति को देखने लगती है कि अरे आ, ये तो मतलब जो स्त्री वो स्वतंत्र चाहती है, पुरुषों की तरह आज़ादी चाहती है, लेकिन पुरुष तो डॉक्टर होके एक साधारण एमए पास स्त्री से या बीए पास लड़की से शादी कर लेता है और वो डॉक्टर है तो उसकी पत्नी डॉक्टराइन हो जाएगी पूरे गाँव के लिए, पूरे कस्बे के लिए, और शहर में भी उसी तरह के संबोधन अपने जो आदमी हैं वो उसे देंगे। लेकिन आ, लेकिन जब स्त्री बड़ी होकर ज़्यादा कमाती है तो उसके मन में ये आने लगता है कि मैं तो पुरुष से ज़्यादा कमाती हूँ, मेरे अधिकार जो है वो इससे ऊपर हैं।
और तो वो कहीं ना कहीं एक खलल जिस तरह का दाम्पत्य की परस्परता में डालता है, टकराहटें शुरू होती, तो वो यहाँ पर उसका बड़प्पन देखने को मिलता है कि वो किसी टकराहट के नहीं, वो सरेंडर भी नहीं करती है, करने देती है जैसा पति कर चुका है या कर रहा है, लेकिन बावजूद इसके वो अपनी बेटी को यह एहसास नहीं देना चाहती है आ, क्योंकि ये सच है कि उसका पति उसके साथ नहीं है, लेकिन कहीं ना कहीं सामाजिक दायित्व जो है आ, उसमें आ, वो उसे खड़ा करती है, पूरी इज़्ज़त के साथ खड़ा करती है। फिर इसका इसका अगला गंजी के रूप में एक छोटा उपन्यास भी मंजुल दी ने लिखा, मुझे भेजा था उन्होंने। लेकिन मैं इसके साथ एक दो और चीज़ों को बताना चाहती हूँ। मैं दर्ज करना चाहती हूँ इस बात को और दाखिल करना चाहती हूँ पितृसत्तात्मक भारतीय समाज को कि लेखक समाज भी अगर उससे पीड़ित होता है तो वो कितना गलत है। कहाँ सुधरा, क्या सुधरा, क्या हुआ, कुछ समझने की ज़रूरत ही नहीं समझा जा रहा है और अपने विवेक को ताक पर रख करके चला जा रहा है। तो ये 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 इस तरह का मैंने जब लेखकों की दुनिया में देखा, ये मैंने मुंबई में महसूस नहीं किया। मुंबई में कोई भी आंदोलन हो तो उस आंदोलन को हम अपने आचार, व्यवहार, अपने विचार में जब तक पूरी तरह आत्मसात नहीं कर लेते तो हमें लगता है कि वो आंदोलन हमने लड़ा ही नहीं, वो आलोन आंदोलन देहरी के भीतर पहुँचा ही नहीं। जो हमारी हमारी एक तरह से आ, आ, हमारी हमारा हम हम चाहते थे उसको कि इस तरह से हो। ये ठीक है कि हिंदी पट्टी को जो है थोड़ा समय लगा क्योंकि अठारह सौ तेईस में बंगाल में नवजागरण आया। ईसाई जो वो थे बेथुन साहब पादरी, और उन्होंने लड़कियों की शिक्षा की बात को लेकर बंगाल में सोचा तो ईश्वरचंद्र विद्यासागर आ गए, आगे आ गए, राजा राममोहन राय आगे आ गए, आगे आ गए, हिंदी पट्टी में नहीं आए, महाराष्ट्र में उसके बाद आ गए, मालतीबाई बेड़ेकर, पंडित रमाबाई और सावित्रीबाई फुले। उन्होंने क्यों समझा कि बड़े घर की लड़कियों को तो स्कूल जाना और आत्मनिर्भर होना ज़रूरी है, लेकिन दलित टोलों के भी बच्चों को पढ़ना ज़रूरी है, उनको भी आत्मनिर्भरता बुद्धि के रूप में तो चाहिए ही दिमाग में, नौकरी तो जब करेंगी तो करेंगी, नहीं तो अपने श्रम के बूते तो वो जी सकती हैं, अपना घर चला सकती हैं। लेकिन हम हिंदी पट्टी में ये चीज़ पाते हैं और हिंदी मानस में ये चीज़ भी बैठी हुई थी। तो 2002 में जब मैं प्रसार भारती की बोर्ड मेंबर चुनी गई और उसमें मैं बोर्ड सदस्य के रूप में मीटिंग्स में आने लगी और उसके बाद तो मैं, मैं यहाँ पर बस ही गई थी। अपना घर बेचने के लिए मैं मुंबई जाया करती थी और कुछ कुछ मीटिंग्स थी उनके लिए जाया करती थी। तो आ, आ, मैंने जब मुझे बनाया गया तो महीने भर के भीतर ही विद्यानिवास मिश्र जी जो है वो उनको राष्ट्रसभा के लिए मनोनीत कर लिया गया और वो वो बोर्ड मेंबर भी थे और इंडियन क्लासिक्स की परिकल्पना को का बीजारोपण भी उन्हीं के दिमाग की उपज थी। वो खाली उन्होंने हिंदी में किया कि हिंदी की क्लासिक्स कहानियाँ उसने कहा था से लेकर के ताई और दो बांके इन इन सब का वो होना चाहिए। तो वो तो उन्होंने किया, लेकिन तब भी उनके कई प्रोजेक्ट हिंदी के पूरे नहीं हुए थे, कुछ पूरे हो गए थे। लेकिन जब मैं आई तो विद्या निवास जी की विदाई समारोह जो चल रहा था प्रसार पीटीआई के सेकंड फ्लोर पर हुआ था तो उन्होंने आ, आ, उन्होंने विठल कामत जी से कहा कि अब बोर्ड में साक्षात सरस्वती आ गई है। तो मुझे ख्याल आया कि मैंने विद्यानिवास जी का पंडित जी के पाँव तो छुए ही नहीं है और मैंने फिर धीरे से उनके पाँव छुए तो उन्होंने कहा आ, मैं समझता हूँ कि इंडियन क्लासिक्स के लिए चित्रा से ज़्यादा उपयुक्त कोई व्यक्ति हो नहीं सकता है। और विठल कामत साहब उस समय चेयरपर्सन थे, नवीन कुमार आ, हमारे डायरेक्टर जनरल थे दूरदर्शन और आकाशवाणी में, और एक सिंह साहब थे, भी नाम मैं भूल रही हूँ, सीईओ थे हमारे शर्मा जी जो हैदराबाद के थे। और तो सीईओ साहब के मुँह से निकला कि विठल कामत ने तो चित्रा जी की पहले ही संस्तुति कर दी है कि उन्हें सौंपा जाए ये, और वो बहुत ही ज़िम्मेदारी से ये काम पूरा कर सकेंगी और निष्पक्ष होकर पूरा कर सकेंगी। निष्पक्षता जो महाराष्ट्र के आंदोलन धर्मी है उनका आचार, विचार भर नहीं है, आचार भी है, व्यवहार भी है। तो ये आ, ये एक जो उस समय बात उठी तो मुझे अगले महीने ही इंडियन क्लासिक्स की कोर कमेटी का अध्यक्ष बना दिया गया। मैंने दोनों चीजों की ज़िम्मेदारी संभाली और तब तो हिंदी में सिर्फ़ बने थी, तेरह कहानियाँ बन रही थी। हमने पूरी भारतीय भाषाओं को आर्काइव तक पहुँचाने का प्रयास किया। 24 भारतीय भाषाओं में पहले शुरुआत हुई कि जहाँ पर आ, ये नहीं है, कहानियाँ नहीं है, अभी साहित्य नहीं है बोडो में, नागालैंड में, तो लोक जीवन की जो कथाएँ हैं नागालैंड में तो वो भी नहीं थी। तो उनको उनके उनके गीत को उनके गीतों को, कुछ उनकी जो कबीलाई ज़िंदगी के संघर्ष की कहानियाँ हैं, घटनाएँ हैं, संघर्ष, उस उसको कहानी के रूप में प्रस्तुत किया जाए। तो पंद्रह प्रमुख भारतीय भाषाओं का ये तैयार किया गया, तैयार किया हमने कथा दर्शक के रूप में कि टोकरी भर मिट्टी की बात में 1900 में टोकरी भर मिट्टी आई, भर मिट्टी सप्रे की आई और उसके बाद 1907 में राजेंद्र बाला घोष की बंग महिला के नाम से दुलाई वाली कहानी आई। तो सात साल बाद ही हम पाते हैं कि इस तरह लिखने लगे। फिर कन्यादान से लेकर अन्य कई कहानियाँ, तो इस तरह क्लासिक्स का चुनाव हुआ। भारतीय भाषाओं में भी उसी तरह से उपन्यासों का भी और कहानियों का भी, कविताओं का भी और लोक जीवन को लेकर के भी। तो जब आ, मैंने सातवें दशक पर आए और ये आया कि आपका बंटी पर को चुना जाएगा। हमारे जूरी थे हिंदी में मैनेजर पांडे और विश्वनाथ त्रिपाठी जी। तो विश्वनाथ त्रिपाठी जी ने कहा, मैनेजर पांडे जी तो उस दिन की मीटिंग में नहीं आए थे, दांतों में दर्द हो रहा था उन्हें बहुत ज्यादा, दांतों का दर्द भी जानलेवा होता है, तो वो नहीं आ पाए थे। तो विश्वनाथ जी थे और हमारा स्टाफ था जो मेरे साथ काम कर रहा था एक तरह से, तो उन सब लोगों के साथ में और एक दो लोग और थे, तो चुनाव हो रहा था। तो त्रिपाठी जी ने कहा, चित्रा जी क्लासिक्स के लिए, कालजयी कृति के लिए थोड़ा समय तो चाहिए। समय आ, आ, अभी तो समय नहीं हुआ है कि उसका मूल्यांकन हो, बाद में भी जब मूल्यांकन किया जाए तो लगे कि ये रचना अन्य समकालीन रचनाओं से बहुत अलग है, एक अलग तरह का अवदान हिंदी साहित्य में इसका बनता है। तो आ, मैंने कहा तो अभी तो मनु जी की बात हो रही थी आपका बंटी को लेकर, और मैंने आपका बंटी धर्मयुग में पढ़ा था और धर्मयुग में पढ़े हुए मुझे तीस पैंतीस वर्ष हो चुके हैं, आ, लेकिन आ, आपका बंटी पर तो बहुत काम हुआ, फ़िल्म बनी है, ये बना है, आ, और उनकी कहानियों पर भी बहुत काम हुआ है, उन्होंने वो स्वयं लिखती रही है। तो क्यों नहीं जो चीजें हिंदी में पहली बार प्रवेश कर रही हैं और वो अपनी पूरी संवेदनशीलता के साथ और प्रामाणिकता के साथ आपके सामने आने को तड़फड़ा रही हैं, तो क्यों ना उसे दर्ज किया जाए, क्यों ना हिंदी को साहित्य को संपन्न किया जाए। तो उन्होंने कहा कि नहीं नहीं देख, मैंने कहा नहीं। फिर इसके बाद दो तीन मीटिंग में मैं बिल्कुल अड़ गई अड़ गई। मुझे उनके तर्क समझ में नहीं आए कि इस तरह के तर्क देने का मतलब आप मनु भंडारी के लिए तो बहुत संवेदनशील है। आप उषा प्रियंवदा के प्रति बहुत संवेदनशील है। कृष्णा जी के बारे में तो आप यही मानकर चल रहे हैं कि उनके मुकाबले कोई है ही नहीं है। तो फिर आगे की पांत कैसे खड़ी होगी? मृदुला गर्ग डेफोडिल्स जल रही है, जल रहे हैं। वो धर्म में उनकी कहानी उसी समय कुछ दिनों बाद त्रिशंकु आई थी मनुदी की धर्मिक में छपी थी। तो मैंने कहा कि इस तरह का व्यवहार जो ठीक नहीं है, जिसमें संभावना है और विषयगत रूप में वो नवीनता है जो हिंदी साहित्य में नहीं है, केवल रांगेय राघव जी ने नटों की ज़िंदगी पर लिखा है और निम्न वर्ग पर न मनुदी ने कलम चलाई है, न उषा प्रियंवदा ने चलाई है, न बाकी किसी ने चलाई है। शहरी स्त्री कामकाजी स्त्री या घर में रह रही स्त्री पति के शोषण और दैहिक शोषण से परेशान स्त्री तभी वो चले कि अरे अपना पुरुष भी, शादीशुदा पुरुष भी बलात्कार करता है, जब उसकी मर्ज़ी हो, होगी वो उसे भोगना चाहता है, स्त्री के लिए स्त्री का कोई मन नहीं है। तो धीरे धीरे वो परतें खुल रही थी। लेकिन उस वर्ग की जो औरत है, जो गाँव में है और गाँव से शहरों में आई है, उसका जो संघर्ष है वो क्या है? वो वो उन्हीं पढ़ी लिखी स्त्रियों के बीच काम करती है, उन्हीं के घरों में काम करती है, उन्हीं के आधिपत्य में काम करती है। तो मैं इस उपन्यास को छोड़ना नहीं चाहती। फिर भोपाल की मीटिंग में ये निर्णय हुआ और मुझे खुशी है कि नंद भरद्वाज और इन लोगों ने बहुत साथ दिया और ये उपन्यास मैंने चुना और फिर एक रास्ता खुल गया इस बहाने कि मृदुला गर्ग का जो है उसके हिस्से की धूप पर काम हुआ। इसी तरह से उस दशक की उन स्त्री लेखिकाओं की संभावनाशील कालजयी कृतियों पर काम हुआ, उन पर धारावाहिक बने। मैंने शास्त्री भवन में कई मीटिंगों के बाद ये तय किया, यहाँ से विठल कामत जी थे, मराठी में मेरी बातचीत होती थी, तो मैंने कहा कि सर ये तो पास होना चाहिए कि इतने कम पैसों में। तब मंडलोई जी ने मुझसे कहा कि दीदी दो हजार तीन हजार में तो हम लोग उपन्यास ले लेते हैं बस। मैंने कहा लेखक होकर कितना कम समझते हो इनको, कित, कितना कम समझते हो ऐसा। ये तो ये तो ये ऐसे ऐसे मन तो कहीं ना कहीं इस वर्ग के प्रति ये दर्शाते हैं कि आपके मन में कहीं कोई संवेदना नहीं है, कहने के लिए है।
तो उसको करके दिखाना चाहिए कि हमारा लेखक वर्ग, हिंदी का लेखक या भारतीय भाषाओं का लेखक आत्मनिर्भर साहित्य में होकर क्यों नहीं जी सकता? आज भैरप्पा है ना, भैरप्पा ने सौ किताबें लिख ली। तो एक होता, और मैं सेवेंटी थ्री लिख कर भी अभी नकटौरा तो मैं, मैं मैं तो अभी भी आत्मनिर्भर उस तरह से नहीं हूँ। मुझे तो लगता था कि मैं फ्रीलांसिंग बीच बीच में करके कॉलम लिख करके कुछ पैसे कमाऊं। मैं तो प्रभाष जोशी से इस बात पर एक बार लड़ गई थी कि खबरें गरम हैं जो मैं भेजती हूँ, वो आप चंडीगढ़ के एडिशन में भी छापते हैं और वो आप मुंबई के एडिशन के लिए भी तैयारी कर रहे हैं, तो आप मुझे केवल डेढ़ सौ रुपए प्रति कॉलम क्यों देंगे? मैं तो कम से कम आपको ज़्यादा देना चाहिए। तो उन्होंने हँसते हुए कहा था, अभी तो जरा सा ठहर जाइए चित्रा जी, काफ़ी कुछ कोशिश हो रही है। कि वो सच्चे इतने गहरे व्यक्ति थे, वो समझ समझते थे इस चीज़ को। तो मैंने कहा मुझे पूरे महीने काम करके अगर कॉलम से इतना मिलता तो ये चीज़ क्यों नहीं आ, क्यों नहीं आ, आ, हमारे आकाशवाणी में भी बहुत कम, बहुत पाँच सौ रुपए ज़्यादा से ज़्यादा, A grade B grade C grade, तो लेखकों में ए ग्रेड बी ग्रेड नहीं था, नाटकों में था, गायकों में था, शास्त्रीय वाद्य यंत्र बजाने वालों में था, उनके लिए था, लेकिन लेखकों के लिए नहीं था। वो बस में लटक करके पहुँच के जाएँ। तो वहाँ भी मैंने पैसे पारिश्रमिक पढ़वाया और इसी तरह से दस हज़ार प्रति एपिसोड जो उस वक्त उस वक्त चल रहा था मार्केट में, जी टेलीविज़न से लेकर के, और जो लोग धारावाहिक लिखते थे, धारावाहिक शुरू हो चुके थे, लिखते थे, तो उनको भी मार्केट प्राइस मुंबई में ये मिल रहा था। तो उसकी लड़ाई लड़ी और आपको खुशी होगी ये जानकर अर्पण कि उसमें सफलता मिली। तो ये खुशी और भी ज़्यादा थी कि मैं अनारों को किसी बड़े फिल्मकार से बनवाना चाहती हूँ, क्योंकि कृष्णा सोबती ने कहा कि आ, मेरे उपन्यास को लेकर के जो दिलो दानिश पर बात चल रही थी आ, कि आ, चित्रा जी आ, अगर फलां डायरेक्टर इसको डायरेक्ट करेगा तभी मैं राइट्स दूँगी दूरदर्शन को। तो तो क्यों नहीं अनारो? तो मैंने अमोल पालेकर से बात की। उसके बाद बॉम्बे में जो हमारी विज्ञापनों की मीटिंग वगैरह हो रही थी, विठल कामत थे और नवीन कुमार जी थे, सीईओ साहब थे, तो वहाँ पर बेनेगल को हमने आमंत्रित किया कि मेरे मन में अंकुर थी और अंकुर की स्मिता पाटिल मेरी दोस्त थी।
तो मुझे लगा कि और उसमें जो बच्चा है कहानी के अंत में जो कंकड़ी फेंकता है तो मुझे लगा कि वो तो ललक कर राज़ी होंगे। लेकिन उन्होंने बहुत निराश किया। मुझे कहने में कोई झिझक नहीं है क्योंकि सच्चाई है। और उन्होंने मुझसे कहा, कौन है मंजुल भगत? मैंने कहा, हिंदी की बहुत बड़ी लेखिका है। दूसरा, हमने तो नाम नहीं सुना। मैंने कहा, आपने नाम न सुना होगा, लेकिन आपने ऐसी रचना भी शायद नहीं पढ़ी होगी जो हिंदी में है। और इसको पढ़ेंगे तो इसको अगर कोई सेलुलाइट पर व्याख्यायित करने वाला मिला तो कितने संदर्भ निकलेंगे, कितने संदर्भ निकलेंगे। और स्त्री, निम्न स्त्री अपने जांगर से जब आत्मनिर्भर होती है तो वो क्या होती है, क्या होती है? वो पितृसत्ता को कह सकती, आओ तुमको दारू चाहिए वो भी हम हम देंगे, तुम्हें जो खाना है वो भी देंगे, मगर तुम अपनी बेटी के कन्यादान में बैठे हो। वो अनुकूलन भी है मानसिक कन्यादान, लेकिन ठीक है आ, आ, ये स्त्री, मैं इसको कहती हूँ कि ये हमारे हमारे समाज की वो स्त्री है, चाहे किसी भी जाति बिरादरी की हो, वो स्त्री है, इसको पहचाना जाना चाहिए। तो उनका नहीं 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 आ, आप मनु भंडारी का उपन्यास ले आइए, कोई कहानी ले आइए, हम उस पर काम करेंगे। मैंने कहा क्यों? मनु भंडारी पर तो इतना काम हुआ है, उनकी प्रत्येक कहानी पर काम हुआ है, उनकी प्रत्येक कहानी दर्जा दो में, दर्जा तीन में, दर्जा चार में, दर्जा पांच में, दर्जा आठ में लगी हुई है पाठ्यक्रमों में, बच्चे पढ़ रहे हैं, क्योंकि एक मानक हिंदी है उनमें, एक मानक हिंदी है, और वो उसमें किसी भी प्रकार की अश्लीलता और ये सब नहीं है, वो पढ़ाई जा सकती है बच्चों को। लेकिन उसके आगे क्या, उसके आगे जो परिवर्तन आ रहे हैं, जिस परिवर्तन की हम कामना करते हैं अर्पण, तो उसको तो हमें दिखाना होगा ना और देखना होगा आप सबको। जब आप बनाएंगे तो आप दिखा सकेंगे और देखेंगे लोग कि बेनेगल ने बनाया है, मृणाल दा ने बनाया हुआ है और फला ने बनाया है। तो ये ये उन्होंने जो कहा तो मुझे बहुत बुरा लगा। उन्होंने मेरे साथ भी बहुत अच्छा व्यवहार नहीं किया। उनको लगा ठीक है, उनके दिमाग में वही था कि कभी माधुरी टाइम्स ऑफ इंडिया में स्टिल लेकर के उनका कोई चेला आया रहा था, तो ठीक है, ये औरत क्या है। जब वो मंजुल भगत को नहीं जानते थे तो मुझे कैसे जानते होंगे। हालांकि सूरज का सातवां घोड़ा उन्होंने बनाया, वो बनाया, लेकिन उन्होंने एक और चीज़ मुझसे कही, क्या क्या पैसा मिलेगा? इसके लिए प्रति एपिसोड क्या बजट है? तो मैंने कहा साढ़े तीन लाख रुपए है। और बोले इसमें क्या होगा? मैंने तो डिस्कवरी बनाई, मुझे तो साढ़े लाख, साढ़े आठ लाख रुपए प्रति एपिसोड दिया गया। तो मैंने कहा हाँ मुझे भी अचरज हुआ था क्योंकि मैं फ़िल्म में जुड़ी रही हूँ, मैंने फ़िल्मों पर लिखा है, मैंने फ़िल्मों को जिस तरह से देखा है तो आ, मुझे भी अचरज हुआ था कि that is not a costume drama. आपने उसको नेचुरल वे में दिखाया। वो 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 चोपड़ा का महाभारत नहीं था, वो बेनेगल का महाभारत था। यही तो महत्व था कि उस समय ये रेशमी इस तरह की धोतियाँ और इस तरह के रथ बनते थे कि नहीं बनते थे। तो आपकी प्रामाणिकता ने ही हमें और डिस्कवरी ऑफ़ इंडिया ने हमें प्रभावित किया था। उसके बाद हमने देखा कि आपने भी उसके साथ जो न्याय करने की कोशिश की है वो बहुत बड़ी बात है। तो मैं चाहती हूँ कि आप फिर से विचार कीजिए और बोले ठीक है, मैं बताता हूँ। यही बात फिर मैंने अमोल से चूँकि परिचय भी था आ, ये बात दोहराई तो वहाँ अमोल का था अरे सत्तर हज़ार इसमें मिलेगा तो सात एपिसोड में तो हम क्या करेंगे, इसमें क्या लाभ कमाएँगे। और दूरदर्शन पर मैंने कहा श्रोता जो आपको सात एपिसोड में मिलेंगे वो सात करोड़ मिलेंगे, ये सोचिए ना, सात करोड़ मिलेंगे जब आप इसको बनाएँगे। तो उन्होंने बहुत ही सहज भाव से कहा और भी तो उपन्यास है ना, मुझे शिवानी जी का दे दीजिए चौ चौदह फेरे। तो खैर हमने फिर उस पर आगे बात बढ़ाई। तो ये था मंजुल भगत की उपन्यास के ऊपर। वो तो बेनेगल तो बेचारे जानते, बेचारे नहीं कहेंगे, हमारे very very respected person he और हमारा गर्व है, वो गौरव है, लेकिन वो नहीं जानते थे। <clears throat> लेकिन यहाँ जब बैठकें हुई निर्णायक मंडल की, तो उनका ये तर्क था, ये तर्क था, वही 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 घूम फिर के स्त्री का प्रेम, स्त्री का बिस्तर पर जाना, ऊंचाई की नायिका। तो मुझे लगा कि ये ये तो हमारी हमारे देश की अस्सी प्रतिशत जो दुनिया है उसका प्रतिनिधित्व नहीं करता। तो फिर इसको हमने फिर किसी एनएसडी के ही पास आउट उसको दिया बनाने के लिए, इस उम्मीद में कि बहुत अच्छा बनाएगा, लेकिन वैसा तो नहीं बना पाया क्योंकि पैसे बचाने की ज़्यादा <clears throat> जद्दोजहद होती है। और ये एक नियमावली में ये तय था कि जितने एनएसडी के या नाटक श्री राम सेंटर या कोलकाता के नंदन की नाट्य मंडलियाँ हैं नाटक हैं, उनके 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 जो रंगकर्मी हैं, उनको ज़्यादा से ज़्यादा मौका दिया जाएगा पात्रों के रूप में ताकि वो कुछ अर्जन कर सके और उन लोगों को इसका पारिश्रमिक मिल सके, अच्छा पारिश्रमिक मिल सके। तो जो उनकी रेपेट्री से जो मिलता है वो तो एक बंधन होता है कि वो वहीं की उसी रंगमंडल <clears throat> मंडल में काम करेंगे। तो ये उन्होंने बनाया और भोपाल के एक प्रेम सिंह जी थे, उन्होंने इसकी स्क्रिप्ट लिखी और मृदुला जी ने भोपाल गई थी जब मैं भी गई थी, तो फिर उन्होंने उसको पास कर दिया और because she was very sensitive about ये हालाँकि दोनों के प्रकृति में, लेखन प्रकृति में ज़मीन आसमान का अंतर एक तरह से। आ, आ, क्योंकि आ, ये बिल्कुल तय था कि आ, आ, मंजुल दी महानगरीय स्त्री के संघर्ष को भी लिख सकती हैं, लेकिन मंजुल दी जो परिश्रम करती हैं वो ग्रामीण आदिवासी इलाके या जनजाति, अनुसूचित जनजाति, इन सब की स्त्रियों को भी अध्ययन करके या जो भी है वो वो उनको भी अपना पात्र बना सकती हैं। तो मंजुल दी के लिए जब ये बन गया सीरियल, लेकिन दुखद ये था कि मंजुल दी तब हमारे बीच में नहीं थी। मंजुल दी प्रेमचंद का जन्मदिन पड़ता है 31 जुलाई और मंजुल मंजुल दी इसी बीच चली गई। उनकी मृत्यु पर भी एक विडंबना मैंने महसूस की कि निगमबोध घाट पर मृणाल पांडे थी, और भी अन्य महिलाएँ थी, मैं थी और बहुत सी महिलाएँ थी, लेखिकाएँ थी, कमल कुमार थी, ये सब, लेकिन आ, कोई पुरुष लेखक नहीं था। ये क्या है? हम उससे उबरना भी नहीं चाहते और हम बातें करते हैं कि हम उबरना चाहते हैं, हम अपने को विस्तार देना चाहते हैं, हम अपने आप को एक सुदूर कोने में बैठा आखिरी व्यक्ति को भी अपने साहित्य का विषय बनाना चाहते हैं। कैसे बनाएँगे? कैसे बनाएँगे जब लोगों के सामने कुछ बनाकर हम नहीं दिखाएँगे या लेखक तक उन पाठकों, वो अनपढ़ हैं, वो सारिका तो पढ़ नहीं पाते थे, है ना? वो उस जमाने भी भी मतवाला और सरस्वती ये सब पढ़ा लिखा व्यक्ति ही पढ़ पाता था। लेकिन आकाशवाणी की भूमिका वहाँ ये रही कि वो सुनकर पढ़वाती थी कहानियाँ घरों की, गाँव की बहुओं को आले पर वो ट्रांजिस्टर रख लेती थी। इसीलिए मैंने देखा कि निम्न वर्ग की स्त्री भी ट्रांजिस्टर साइकिल, घड़ी, ये शादी में उनका दूल्हा भी अगर माँगता था तो वो ट्रांजिस्टर माँगता था, बैटरी वाला, तो वो वो भी आले पर रखकर सुनती थी। तो तम, तमाम जो स्थानीय लेवल पर जो चेतना संपन्न चेतना संपन्न बनाने की जो मुहिम थी, आकाशवाणी की भूमिका थी, उसमें हर तरह की कहानियाँ सुनवाई गई जिससे उन तक साहित्य पहुँचा। तो महादेवी वर्मा पहुँची, कन्यादान पहुँची, अपनी खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी लिखने वाली। वो कविता तो पहले पहुँच गई थी, लेकिन वो साहस पिरोया इन कहानियों ने। तो मंजुल थी और मृदुला गर्ग और ममता कालिया, हमारी चंद्रकांता, बाद में नासरा शर्मा की पत्थर गली। तो आप ये देखिए कि ये इतनी सशक्त पांत थी, इसको उस तरह का महत्व नहीं दिया गया। महत्व तब होता है जब एक पाठ्यक्रम में बदली हुई परिस्थितियों में जो नए संक्रमण समाज से टकरा रहे हैं, उन उनको लेकर के जो रचनाएँ हैं बच्चों को पढ़ने के लिए दी जानी चाहिए, ताकि बच्चों के मन में वो एहसास हो कि आ, कुछ गलत हुआ है इनके साथ, और वो जो विषमता है उसको लेकर वो अपने भीतर महसूस कर सके, वो महसूस करें कि आ, उन्हें आ, उन्हें अपने जैसे ही दूसरे टोले के में रह रहे बच्चों के लिए इस तरह की अस्पृश्यता की भावना से उबरना होगा। वो उनके जैसे ही बच्चे हैं, ठीक है, वैसा खाने पीने को नहीं मिला। तो ये चीजें कैसे दूर होंगी? आ, ये काकी चाची, मेरी कहानी है डोमिन काकी, यहाँ अप्रासंगिक है उसका उल्लेख करना, लेकिन आप डोमिन को, हमें मार पड़ी थी कि डोमिन को डोमिन डोमिन न कहो, काकी कहो, ये तुम्हारी काकी लगती हैं। लेकिन जब मैंने उनके कोच में आम, आम, अनाज टोकरी की उलटते हुए अनाज छिड़क गया और सरियाने लगी, तो मुझे मेरी दादी ने बुला के चांटा मारा, छूली नो। तो ये काकी का शब्द संबोधन किस लिए? ये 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 चीजें तो ऐसी ही रचनाओं के माध्यम से पाठकों तक जाएँगी, और वो अगर पढ़ी जाएँगी आकाशवाणी में तो दूर दराज के सुनने वालों तक भी पहुंचेंगे। तो आ, आ, मुझे लगता है आ, वो बड़ी विरल किस्म की थी, तिरछी बौछार लिखी उन्होंने। उनकी उनकी मैं देखती थी कि उनका जरा जो रचना संसार है वो आ, किसी पोखर में कैद नहीं है, उन्मुक्त है, उन्मुक्त है। ये अलग चीज है कि उन्होंने श्रमिकों के बारे में बहुत नहीं लिखा, लेकिन उनकी अनारोही एक काफी थी, उनकी एक काली लड़की का कर्तव्य ही काफ़ी था और बहुत सी रौनक जैसी सांप्रदायिकता को लेकर के खातुल जैसा उपन्यास ही काफ़ी था। एक ही था, वो एक नया अन्वेषण फिर करती थी और अपनी रचनाओं के माध्यम से उस उत्खनन को सामने लाने की जुगत करती थी और एक नए समाज से, सुने समाज से, अनदेखे समाज से हमारा परिचय वो करवाती थी। और ये बहुत बड़ी बात थी, बहुत बड़ी बात थी, इसकी बहुत बड़ी भूमिका थी। लेकिन आज तक मैं यही पा रही हूँ कि अगर आपके संबंध हैं पाठ्यक्रम निर्धारित करने वालों के साथ, प्रोफेसर्स के साथ, इंडिया इंटरनेशनल सेंटर में आप बैठ सकते हैं तो आपका उपन्यास लग सकता है पाठ्यक्रम में। तो ये पूरी पीढ़ी कहाँ चली गई? पूरी पीढ़ी कहाँ चली गई कि आवाज़ कहानी <clears throat> जो कश्मीर की पृष्ठभूमि पर है चंद्रकांता की, या शरणागत दीनार्थ कि ब्राह्मण वहाँ की विषमता से पीड़ित होकर भाग कर के आते हैं जम्मू में, लेकिन अपने ही एक बेटी के आ, मुसलमान नाम नहीं, सॉरी मैं माफ़ी मांगती हूँ, मतलब आ, उसके साथ दैहिक शोषण करने पर ब्राह्मण ही ब्राह्मण की बेटी को घर के बाहर करने पर उतारू हो जाता है। ये क्या है? यहाँ भी संकीर्णताएँ हैं। तो आ, कहने का अर्थ ये है कि आ, ये ये मेरी बहुत बड़ी शिकायत है फ़िल्म वालों के साथ। तो एक बा, बात है कि उन्हें हमने मनाया और वो माने और कम पैसों में माने, लेकिन हिंदी के जितने बड़े साहित्यकारों से मेरा पाला पड़ा और भारतीय भाषाओं के साहित्यकारों से भी मुझे लड़ना पड़ा जो जूरी के रूप में थे, वो चाहे सारा जोसेफ की कहानी हो, चाहे आ, अपने प्रतिभा रॉय की कहानी हो उस तरह की, या इंदिरा गोस्वामी की कहानी हो, या शिवरंजनी की कहानी, ये ये क्या है कि अरे अभी तो अभी अभी ये रहने दीजिए, अभी इस कहानी को तो सिद्ध करना, ये सिद्ध कैसे करेगी, आलोचक लिखेगा नहीं तो कैसे सिद्ध करेगी। ये विषमताएँ जो हैं ये कभी स्त्री लेखन का मूल्यांकन सही रूप में नहीं कर सकी। मुझे खुशी है कि जन सुलभ पुस्तकालय जो है इस दिशा में जिस तरह से प्रवृत्त है, काम कर रहा है, हैट्स ऑफ टू अर्पण आपको कि आप एक महिला कथाकार महिला कथाकार रेखांकित जिस तरह किया जाता उनकी पुण्यतिथि को इस तरह का एकाग्र कर रहे हैं उसके ऊपर और अलग अलग लोगों का मैंने सुना अलग अलग तरह से लोग आए और उन्होंने अपनी तरह से उन्हें पढ़ा, उनकी चीज़ें पढ़ी और उसको व्याख्यायित किया और अपने साथ उनकी आत्मीयता को रेखांकित किया और तो मेरी तो उनसे पाँच छह मुलाकातों से ज़्यादा मुलाकातें नहीं हुई। दिल्ली में रहते हुए भी, क्योंकि मैं अपने सोशल कामों में थोड़ा छोटे मोटे सोशल कामों में तो मुझे आ, लेकिन जब भी मिली मुझे लगा मुझे बहुत कुछ मिला बहुत कुछ मिला बहुत कुछ मिली और उनके जैसा सहज व्यक्तित्व सुंदर व्यक्तित्व जिसमें भारतीय स्त्री का स्मित हमेशा उनके ओंठों पर मौजूद रहता था जो आश्वस्त करता था आपको कि आ, आ, आप किसी बड़ी लेखिका से नहीं मिल रहे हैं। बड़ी लेखिका को थोड़ा सा उसके उसके आचरण में वो दंभ ज़रूरी है कि वो बड़ी है। वो औरों से अलग है, उसे वो औरों से अलग होने की मान्यता प्राप्त हो गई है। वो फिर इनको कुछ नहीं समझती। आ, इसको लेकर के आप आ, कई हमारी आलोचक हैं, आप उनमें भी महसूस कर सकते हैं। और लेकिन मैं तो मजदूर लेखिका थी, सुधी पाठिका थी। मैं एक एक चीज़ पढ़ती थी, मैं मराठी का पढ़ती थी, मैं गुजराती का पढ़ती थी और क्योंकि मैं वो भाषाएँ जानती थी और मैं उन आंदोलनों से जुड़ी हुई थी और उनके लिए आ, मैं काम भी कर रही थी। मेरी एक छोटी सी आवाज़ थी उसको लेकर के। लेकिन साहित्य में अगर आवाज़ औरतों की दबाई जाती है, रहमो करम पर है पुरुषों के कि कौन एक लाइन बोल देगा, तो ये सौभाग्य तो बहुत कम लोगों क्योंकि मैंने ये महसूस किया कि आ, आ, जब भी कभी मैं किसी ऐसी भूमिका रही, में रही हूँ तो मुझे राजेंद्र जी ने कहा कि क्या हुआ, अगर बन चुका है आपका बंटी पर तो तुम सीरियल बनवाओ ना मन्नू के ऊपर। मैंने राजेंद्र जी से कहा आपको शोभा नहीं देता, आपको कोई एक ऐसी कहानी उन्नीस सौ छाछठ से हंस शुरू हुआ, कोई एक ऐसी कहानी का उदाहरण देना चाहिए था कि ये कहानी पर आ, ये कहानी पर चित्रा काम करवाओ। आप तो पचास आप कहते हैं स्त्रियों का वो अनुभव विस्तार बहुत कम है, और नावर जी ने एक बार पीढ़ी आमने सामने में सारिका में बात करते हुए कहा था औरतें तो इसलिए छपती हैं कि वो औरत है। कितनी बड़ी बात है। तो मनुद्दीन ने भी उसके लिए उनको डांटा था और इसके साथ साथ मृणाल ने भी बहुत ही डांटा था और आ, हमने तो डांटा ही था क्योंकि आ, कुछ ऐसे लोग थे जो इस, इस जो बाहर थे, जो लघु पत्रिकाएँ निकालते थे, उन्होंने फोकस किया स्त्री कथाकारों पर।
दिनेश द्विवेदी का मैंने सुना उस दिन, तो उन्होंने फोकस किया, इस उन्होंने अमृता प्रीतम पे निकाला या इंदिरा गोस्वामी पर निकाला, तो मृदुला गर्ग पर भी निकाला, लड़ाई लड़ी चित कोबरा की उन्होंने, और बाकायदा हिंदी साहित्य सारिका जो उसका माध्यम बनी थी, वो जो गलत हुआ था उसका परिष्कार करने की कोशिश की और बताने की कोशिश की, लेकिन कोई पुरुष क्यों नहीं खड़ा हुआ इसके साथ में, क्यों नहीं खड़ा हुआ? वो आज भी आत्मकथाओं में आ, मुझे बहुत अचरज हुआ जब किसी ने अभी कहा, अरे आ, आपके नकटौरा में आत्म कथात्मक जो है आ, उसमें कहीं भी स्त्री देह के शोषण को लेकर आपने अपने अपने अनुभव को नहीं लिखा। मैंने कहा भैया हम तो शोषकों को पकड़ पकड़ के जेल पहुंचाते थे, इसलिए हम वो काम नहीं, हमें हमें जरूरत भी नहीं थी और हमें ये ताकत थी कि हम किसी भी गलत का प्रतिवाद कर सकें और हम उसको स्वयं समझा सकें कि ये तुम गलत कर रहे हो। हर जगह ये सब नहीं हो सकता और कहीं भी नहीं हो सकता है। तो ये ये क्योंकि पुरुष मेरे लिए वो नारीवादी लेखन का वो नहीं था, पितृसत्तात्मकता का जो जिसका कभी समाधान नहीं हो सकता, वो अनुकूलन मानसिक पुरुषों का भी हुआ है, तो उसकी लड़ाई भी लड़ी जानी चाहिए और लेखन ही लड़ सकता है और स्त्री ही लड़ सकती है। और तो ये तो खैर अपनी बात हो गई, लेकिन मंजुल दी की रचनाओं में मुझे वो जिंदा रहती और जिंदा रहती तो निश्चय ही आ, मेरे मन में ये आश्वस्ति है कि वो बहुत से और विषयों का उत्खनन करती जिन पर लोगों की उंगली नहीं पहुंची थी, उसकी नब्ज पर उंगली नहीं रख पाए थे वो। तो ये बहुत बड़ी बात है। और एक अच्छी बात ये हुई कि हमारा ये तो इस तरह की लड़ाई जो मैंने बताया अनारों के माध्यम से, ऐसे बहुत सारी चीजों को <clears throat> लेकर मुझे लड़ना पड़ा कि स्त्रियों को बराबरी का वो दिया जाएगा। उन्नीस सौ में आई टोकरी भर मिट्टी सप्रे जी की, लेकिन राजेंद्र बाला घोष की दुलाई वाली भी तो आ गई, और कन्यादान से लेकर के कितनी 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 कहानियां आई, और उस वक्त भी उन महिलाओं ने लिखा इतनी हिम्मत करके, जिनका जिन कहानियों का आज कोई नाम लेवा नहीं है, क्योंकि यहाँ महिलाओं ने भी इस चीज को नहीं सीखा। उन्होंने अपनी अपनी बात हम श्रेष्ठ और स्त्री ने उसी पितृसत्तात्मकता से वो अनुकूलित हुई कि आ, मैं श्रेष्ठ हूँ। ये श्रेष्ठता भाव जो है वो श्रेष्ठ को चुनने नहीं देता है। स्त्रियों को ये समझने की ज़रूरत है कि जब श्रेष्ठ को चुनने का भाव आए तो अपने से अलग होकर के सोचने की ज़रूरत है कि आज हम लोगों की पीढ़ी है तो हम लोग प्रेमचंद को याद करते हैं। अगर अगली पीढ़ी में जो बेहतर लेखन करने वाले हैं, उसको हम तैयार नहीं करेंगे, उसका बेहतर हम नहीं निकाल कर लाएँगे, उसको नहीं पहचानेंगे, इस अहंकार और इस दंभ में रहेंगे कि ये अलग चीज़ है, ये अलग चीज़ है कि कुछ कमियाँ हैं, लेकिन वो रखी जानी चाहिए। कुछ कमियाँ हैं, जैसे मैं कहती हूँ कि भैया अब अब लेखक कलम का सिपाही नहीं रहा। अब वो अब अब तो अब वो तो <laughs> आप समझते हैं अर्पण ये बात मैं कहूँगी तो ठीक नहीं लगता है कि आ, कि अब तो वो सिपाही जिसका बचा है वो उंगलियाँ टाइप करती है और हो गया। तो वो जो एक साहित्य साधना है और फिर फिर शब्दों को काट कर उस जगह शब्दों को स्थापित करना है, ये एक इतनी बड़ी बात है। तो नई पीढ़ी को, <clears throat> नई पीढ़ी की, के बेहतर को जो अपनी सीमाओं को विस्तृत कर रहा है धीरे धीरे कि कश्मीर से लिखा जा रहा है, कन्याकुमारी से लिखा जा रहा है, तमिलनाडु से लिखा जा रहा है और अब ये दूरियाँ भी सिमट रही हैं। अनुवाद की आवश्यकता महसूस हो रही कि भारतीय साहित्य में जो सारिका की भूमिका थी, अनुवाद छपते थे जिसके माध्यम से हमने बालजाक को पढ़ा, समरसेट मॉम को पढ़ा, हमने हेमिंगवे का की का कहानियाँ पढ़ी, तो इस तरह से चार्ल्स डिकन्स की पढ़ी, तो ये सारिका की वजह से पढ़ी। इसमें कमलेश्वर जी की भूमिका है, इसमें मोहन राकेश जी की भी भूमिका है, इसमें अवध जी भी जो उस वातावरण में रहे उनकी भी भूमिका है। तो कहने का अर्थ ये है कि जो जो समाज अपने साहित्य के भविष्य के लिए चिंतित नहीं होता है, उसके लिए संकीर्ण मनोवृत्ति से पीड़ित रहता है और उसमें जो प्रोफेसर हमारे हैं लिखने पढ़ने वाले, वो आपस में मिल बांट करके लेन देन करेंगे कि आ, आ, हम पाठ्यक्रम में किसको होना चाहिए और प्रकाशक से ये ये भी आएगा कि अगर आ, उसकी लिखी किताब जो वो चाहता है जिसकी होनी चाहिए उसकी होनी चाहिए, तो फिर वो उसकी किताब को भी।
बिना किसी झिझक के छापेगा। ये लेन देन बंद होना चाहिए, अच्छी चीजों से हिंदी साहित्य को समृद्ध होना चाहिए। मुझे बहुत, मैंने फिर कहा, जैसे मैंने अभी कहा था कि आप जैसी नई पीढ़ी, मैंने तो आपको समर्था में पहली बार आपकी समीक्षा पढ़ी मनीषा कुलश्रेष्ठ पर, इतनी खुशी हुई कि मनीषा की पीढ़ी के आप समीक्षा लिख रहे हैं और एक अलग ढंग से उसकी उसकी उसके तत्वों के साथ, विषय वस्तु के साथ, उन, उसको, उसके निर्वाह के साथ उसको महसूस कर रहे हैं और उसको रेखांकित कर रहे हैं, उसकी प्रशंसा कर रहे हैं। अच्छा लगता है जब हम सुनते हैं किसी को कि वो आ, आ, वो नई पीढ़ी की किसी सारी चीजें तो सबकी अच्छी हो, मैं नहीं कहती हूँ, मैं नहीं कहती हूँ इस बात को, लेकिन जो अच्छी है, जो हिंदी साहित्य को संपन्न करती हैं, समृद्ध करती हैं, उनको तो न छोड़िए, क्योंकि वो सिक्का आपकी जेब का वो सिक्का है जो सरक गया, जिसके वजन ने आपकी जेब की सिलाई उधेड़ दिया और वो सरक गया और आपने ध्यान नहीं दिया। तो फिर ऐसा ही हिंदी साहित्य जो आप शिकायत करते हैं कि आ, अब तो साधना नहीं रहा। आज अगर अरिजीत सिंह का कोई गाना आता है तो हमें लगता है वो गाने को जीता है, वो गाने को जीते हैं, वो गाने को जीते हैं तो वो निश्चय ही चार बजे सुबह उठ करके कहीं ना कहीं रियाज करते होंगे, सुर साधना करते होंगे। साहित्य की साहित्य भी साधना की मांग करता है और ठहर कर उतर कर उसकी बहुत बड़ी मांग होती है, बहुत बड़ी मांग होती है। जिस तरह का प्रसव आप अपने बच्चों के लिए अपने भीतर उसकी पीड़ा को झेलते हैं, उसी तरह से रचना का भी प्रसव होता है। ये मैं कई दफे कह चुकी हूँ अपने वक्तव्यों में कि आ, किसी रचना का प्रसव छह महीने में हो जाता है, किसी का छह साल में होता है। चेतना में पड़ी रहती हैं वो चीजें और पकती रहती हैं, और जब मौका मिलता है तो वो बाहर आती हैं, सिर उठाती हैं। तो ये मंजुल दी को लेकर के ये जो महसूस करती रही है उनकी पाठिका, सुधी पाठिका, तो अर्पण, मुझे बहुत खुशी है कि आपने मुझे याद किया उनके इस कार्यक्रम में और मुझे वो मौका मिला कि आ, मैं इसमें भाग ले रही हूँ और उन्हें अपने दिल से, अपने मन से, अपनी श्रद्धांजलि के साथ अपना प्यार प्रेषित कर रही हूँ। किसी का कोई, तुम कुछ <coughs> आवाज़ नहीं सुनाई दे रही है। अर्पण।
जी अब अब, अब आ रही होगी आवाज़।
हाँ आ गई, आ गई। बड़ी जोरदार ढंग से आई।
हाँ आ गई आ गई बड़ी जोरदार ढंग से आई।
और अब तुम तुम्हारे
और अब तुम तुम्हारे नई पीढ़ी का दायित्व तो अपनी समकाल पीढ़ी का दायित्व तो है ही।
नई पीढ़ी का दायित्व तो अपनी समकाल पीढ़ी का दायित्व तो है ही। और ये बुज़ुर्ग लोग भी मांग करते हैं कि उन पर भी नज़र डालो।
और ये बुज़ुर्ग लोग भी मांग करते हैं कि उन पर भी नज़र डालो।
<laughs> जी जी जी, सचमुच हमें भी काफ़ी अच्छा लगता है और तमाम लोग तमाम लोग जुड़े हुए हैं इस कार्यक्रम में, सभी लोगों की प्रतिक्रियाएँ आ रही हैं।
जी जी। है। जी जी।
उसी में कुछ सेकंड्स के
जी।
जी।
लिए मैं हट गया।
जी।
बहुत ही अच्छी बातचीत, एक शानदार वक्तव्य जैसी कि हमें उम्मीद थी और तमाम लोगों को आपसे जो अपेक्षा थी उसी के अनुरूप विभिन्न संदर्भों के साथ ऐसे कई संदर्भ आए, ऐसी कई बातें हुई जिनमें कई बातें चुटीली हैं, कई बातें आवश्यक हैं, कई बातें चुभने वाली हैं, मगर वे सही बातें हैं जिनकी ओर आपने हम सभी का ध्यान आकृष्ट कराया।
बहुत ही है।
बहुत ही
तो अब
और मित्रों,
तो अब
अ, मंजुल दी को ही नहीं
जी
मंजुल दी को ही नहीं और किसी लेखिका के साथ ऐसा न हो।
और किसी लेखिका के साथ ऐसा न हो।
जी
ये बच्चों तुम
ये
बिल्कुल
लोगों का गौरव है है ना?
बच्चों तुम लोगों का गौरव है
है
सही कह रही हैं।
है ना?
हाँ हाँ।
जी जी।
हाँ।
हम तो तुम्हारी दादी नानी की उम्र के हैं हमको ये कहने में हिचक नहीं होती है।
हम तो तुम्हारी दादी नानी की उम्र के हैं हमको ये कहने में हिचक नहीं होती है।
और दादी नानी अगर उतनी
और दादी नानी अगर उतनी
जी।
सुंदर हो तो क्या अच्छी बात है।
सुंदर हो तो क्या अच्छी बात है।
मेरी पोतियाँ
जी जी।
मेरी पोतियाँ कहती है ना कि दादी रुकिए जरा आपको बाल ठीक कर देते हैं उठा हुआ है ऊपर।
कहती है ना कि दादी रुकिए जरा आपका बाल ठीक कर देते हैं उठा हुआ है ऊपर। तो
वाह।
तो ये है ना
ये है ना मैं बहुत धन्यवाद
जी।
मैं बहुत धन्यवाद देती हूँ जन सुलभ पुस्तकालय को और
देती हूँ जनसुलभ पुस्तकालय को और इतना महसूस तुमको लेके एक आध मुलाकात भी पहले हुई थी।
इतना महसूस तुमको लेके एक आध मुलाकात में पहले हुई
जी जी। दिल्ली में हम लोग मिले थे। जी।
मिले थे तो
मिले थे तो
जी।
फिर मिलेंगे और बड़े
फिर मिलेंगे और बड़े
बिल्कुल।
बूढ़ों को याद करते रहो।
बूढ़ों को याद करते रहो।
जी जी। नहीं, हमें भी अच्छा लगता है। और इस अवसर पर हम कई मित्रों को पता ही है,
जी। जी।
जी।
मगर फिर भी एक बार हम यह पुस्तक जिसकी आज खास तौर से चर्चा हुई, अनारों की, इसे भी देखते चलते हैं।
हाँ ज़रूर
और जिस तरह
ज़रूर पढ़िए आप लोग इसको।
पढ़िए आप लोग इसको।
जी, और जिस तरह से आज चित्रा मुद्गल जी ने मित्रों अनारों के धारावाहिक निर्माण को लेकर सिलसिलेवार ढंग से बातचीत की, वह अपने आप में कई तहों की ओर ले जाने वाला वक्तव्य है। मित्रों, यह वही कृति है अनारो जो मंजुल भगत जी की एक बेहद ज़रूरी पुस्तक है, एक महत्वपूर्ण उपन्यास है। और यह जो आप चित्र देख रहे हैं कवर पर, यह कला समीक्षक और चित्रकार उमेश वर्मा जी की पेंटिंग है।
जी।
उमेश वर्मा जी का यह जी कवर है।
ओ बहुत बहुत
तो मुझे लगा कि इसको इस अवसर पर यहाँ पर दिखला दिया जाए। और मैं एक दो चीज़ें और कह दूँ। मित्रों, यह उपन्यास अनारो को यशपाल प्रतिष्ठान और उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान द्वारा भी पुरस्कृत किया गया था।
हाँ, पुरस्कार
और इस उपन इस उपन्यास का अनुवाद रूसी, जर्मन, अंग्रेज़ी, कन्नड़ आदि भाषाओं में हुआ। और इसका नाट्य रूपांतरण भी संभव नाट्य
हाँ, नाट
हाँ, नाट्य।
ग्रुप द्वारा किया गया। तो आगे के किसी एक कड़ी में हम कोशिश कर रहे हैं कि देवेंद्र राज अंकुर जी भी आए और वह भी इस उपन्यास से उतने ही प्रभावित हैं जितने स्वयं जितनी स्वयं चित्रा मुद्गल जी। तो उनसे भी हम बातचीत करेंगे।
अंकुर जी ने अ, मैं एक बात कहना चाहूँगी, अंकुर जी ने हिंदी कहानियों को लेकर जो काम किया है नाटकों में, अंकुर जी ने अकेले, अद्भुत है वो, अद्भुत है।
अंकुर जी ने अ, मैं एक बात कहना चाहूँगी, अंकुर जी ने हिंदी कहानियों को लेकर जो काम किया है नाटकों में, अंकुर जी ने अकेले, अद्भुत है वो, अद्भुत है।
जी बिल्कुल। तो अगली कड़ी में हम पुनः मिलते हैं। मंजुल भगत जी पर यह एकाग्र जारी है। कल किसी और वक्ता के साथ मिलते हैं, किसी और कृति पर बातचीत होगी। बहुत बहुत आभार तमाम मित्रों का जो जुड़े हुए हैं। चित्रा मुद्गल जी का
सबको
सबको
हार्दिक आभार कि इतनी अच्छी
मेरा भी सबको
मेरा भी सबको
बातचीत, सार्थक बातचीत संभव हो सकी। नमस्कार।
बहुत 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 धन्यवाद, बहुत धन्यवाद।
बहुत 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 धन्यवाद, बहुत धन्यवाद।